अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Abdullah Owais Ansari. आज स्टॉक जर्नल में जिस कंपनी के बारे में हम बात करेंगे वो है Nishat Chunian power limited. Nishat Chunian group की ये कंपनी है जो कि 2007 में इनकॉर्पोरेट की गई थी as a public limited company under companies ordinance 1984। 2009 में ये कंपनी कराची स्टॉक एक्सचेंज और लाहौर स्टॉक एक्सचेंज के अंदर लिस्ट की गई थी। साथ ही साथ 2010 के अंदर इस कंपनी ने अपने कमर्शियल ऑपरेशंस को स्टार्ट किया और 2011 में पहली दफ़ा अपने प्रॉफिटेबल ऑपरेशंस का आगाज़ किया। ये कंपनी निशात चुनिया लिमिटेड की एक सब्सिडरी कंपनी है और पावर जनरेशन इसका काम है और इस कंपनी का एक परचेज पावर परचेज एग्रीमेंट है जो कि एन टी डी सी एल यानी कि national transmission and dispatch company limited से 25 साल एग्रीमेंट है इसका। निशात चुनिया ग्रुप के बारे में हम आपको बताते चलें कि ये 1990 में ये ग्रुप जो है कायम हुआ और निशात चुनिया लिमिटेड से इन्होंने आगाज़ किया। टेक्सटाइल और पावर सेक्टर के अंदर ये कंपनी काम कर रही है और इसके साथ साथ जो है और भी ज़ेली कंपनी है निशात ग्रुप के अंदर जिनका नाम निशात चुनिया लिमिटेड जो कि टेक्सटाइल कंपनी है, निशात चुनिया पावर लिमिटेड जिसके बारे में हम आगे जाके बात करेंगे, इसके फाइनेंशियल प्रोस्पेक्ट्स को डिस्कस करेंगे। उसके अलावा निशात चुनिया यूएसए जो कि यूएसए के अंदर इनकॉर्पोरेट की गई है और टेक्सटाइल सप्लाईज जो कि इंटरनेशनल रिटेलर्स हैं उनको टेक्सटाइल सप्लाईज के लिए जो है ये कंपनी इनकॉर्पोरेट की गई है। बात करेंगे कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के ऊपर। इनकम स्टेटमेंट के बारे में हम बात करें तो रेवेन्यूज़ 2020 के अंदर कंपनी के तकरीबन 13 बिलियन के करीब रिकॉर्ड किए गए और 2021 के अंदर तकरीबन 11 फ़ीसद की कमी के साथ साढ़े ग्यारह बिलियन कंपनी के रेवेन्यूज़ रिकॉर्ड किए गए। जैसे हमने पीछे देखा मुख्तलिफ वजूहात हमें इसमें नज़र आती हैं। एक ये कि जो गवर्नमेंट की वजह से इकोनॉमिक रिलीफ पैकेज दिया गया था उसकी वजह से पेमेंट्स डेफर हुई हैं, कंपनी की सेल्स मुतासर हुई हैं, प्रॉफिटेबिलिटी के अंदर भी कमी आई है। साथ ही साथ दूसरी वजह ये कि जो कंपनी के रिसीवेबल्स थे वो काफ़ी हद तक मुतासर हुए थे। कोविड की वजह से कुछ कंपनीज बाकायदा डिफ़ॉल्ट कर गई थी और कंपनी की पेमेंट्स डिले हुई हैं, उसकी वजह से जो कंपनी की लिक्विडिटी थी वो काफ़ी ज़्यादा मुतासर हुई और उसका इम्पैक्ट कंपनी की प्रोडक्शन के ऊपर आया। जहां प्रोडक्शन कम हुई तो वहीं पर कंपनी के जो रेवेन्यूज़ थे, सेल्स थी, उसके अंदर भी कमी आई है। साथ ही साथ 2021 के अंदर हम जब कंपनी की कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू की बात कर, करते हैं तो वो रेवेन्यूज़ भी तकरीबन कॉस्ट ऑफ रेवेन्यूज़ भी तकरीबन छब्बीस फ़ीसद इजाफे के साथ तकरीबन 7.87 बिलियन रिकॉर्ड किए गए। कॉस्ट ऑफ रेवेन्यू बढ़ने की वजह से और डिक्लाइनिंग सेल्स की वजह से कंपनी के ग्रॉस प्रॉफिट के अंदर भी तकरीबन चवालीस फ़ीसद की कमी आई है और 2020 में छः अशारिया सात बिलियन के मुकाबले में इस साल तीन अशारिया सात बिलियन कंपनी के ग्रॉस प्रॉफिट्स रिकॉर्ड किए गए हैं। फाइनेंशियल चार्जेस कंपनी के जो है कम होते हुए नज़र आए हैं। पिछले साल तकरीबन दो बिलियन के फाइनेंशियल चार्जेस थे और इस बार तकरीबन आधे हो गए हैं, यानी कि तकरीबन एक बिलियन के कंपनी के फाइनेंशियल चार्जेस रिकॉर्ड किए गए हैं।
प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करते हैं तो उसमें भी ओवरऑल जो इम्पैक्ट नज़र आया उसका इम्पैक्ट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स के ऊपर आया और पिछले साल तीन इशारिया चार बिलियन कंपनी के प्रॉफिट्स बुक किए गए थे और इस साल तकरीबन छियालीस फ़ीसद कमी के साथ तकरीबन ढाई बिलियन कंपनी के प्रॉफिट्स रिकॉर्ड किए गए हैं। आपके सामने इसी की जो इनकम स्टेटमेंट है इसकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन आपके सामने मौजूद है। कंपनी की सेल्स तकरीबन पिछले दस साल का जो इसके अंदर डेटा मौजूद है, दस सालों के अंदर कंपनी के सेल्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा चेंजेस नज़र आती हैं। दो हज़ार चौदह के अंदर सेल्स कंपनी की पीक पर थी और उसके बाद डिक्लाइन हुई है दो हज़ार सोलह में और उसके बाद ये दो हज़ार अठारह में थोड़ा सा एक ऊपर जाते हुए नज़र आई है, लेकिन उसके बाद दो हज़ार बीस में कंपनी की सेल्स काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन हुई और फिर दो हज़ार इक्कीस में भी कंपनी की सेल्स डिक्लाइन होकर तकरीबन ग्यारह इशारिया छः बिलियन हमने जैसे बात की रिकॉर्ड की गई है। कंपनी के ग्रॉस प्रॉफिट्स के अंदर कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस नज़र नहीं आई हैं, यानी कि यकीनन कंपनी की जो कॉस्ट ऑफ सेल्स थी वो कम हुई होंगी पिछले कुछ सालों के अंदर, जिसकी वजह से कंपनी के कॉस्ट ऑफ सेल्स कम होने की वजह से ग्रॉस प्रॉफिट्स में जो है कोई इतनी ज़्यादा इसमें कमी नज़र नहीं आती है हमें। साथ ही साथ प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो कि ग्रॉस प्रॉफिट्स और फिर उसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस होते हैं और ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस होते हैं या दूसरे और भी एक्सपेंसेस होते हैं, उनको देखते हुए कंपनी के प्रॉफिट आफ्टर टैक्सेस भी पिछले कुछ सालों में तकरीबन एक जैसे रहे हैं। दो हज़ार बीस में इजाफा हुआ था, इसके अंदर तकरीबन तीन अशारिया चार बिलियन कंपनी के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स रिकॉर्ड हुए थे और इस साल तकरीबन ढाई बिलियन के करीब कंपनी के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है रिकॉर्ड किए गए हैं। अर्निंग्स की बात करें तो गुज़श्ता साल के मुकाबले में अर्निंग्स तकरीबन आधी यहाँ पे हमें नज़र आती हैं। अर्निंग पर शेयर आप अपनी स्क्रीन पे एक चार्ट आपके सामने मौजूद है, टेबल आपके सामने मौजूद है जिसमें कंपनी की प्रॉफिट बिफोर टैक्स और बिफोर और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दोनों का जिक्र किया गया है और पीरियड्स के हिसाब से यानी कि क्वार्टरली बेसिस पे कंपनी की अर्निंग्स क्या आ रही हैं। थ्री मंथ्स के ऊपर कंपनी ने पिछले साल जो है two point nine rupees पर शेयर जो है अर्निंग रिकॉर्ड की थी और इस साल जो है डिक्लाइन होकर टू पॉइंट सिक्स रिकॉर्ड की गई। इसी तरह से सिक्स मंथ पे पिछले साल फाइव पॉइंट सेवन और इस साल थ्री पॉइंट एट एट और नाइन मंथ्स की अर्निंग जो थी कंपनी की पिछले साल नाइन पॉइंट टू सिक्स और इस साल फाइव पॉइंट सिक्स टू रिकॉर्ड की गई। ओवरऑल एनुअल अगर अर्निंग देखें अर्निंग पर शेयर तो पिछले साल तकरीबन twelve point five four earning per share record की गई थी और इस साल जो है तकरीबन आधी यानी कि सिक्स पॉइंट एट थ्री कंपनी की अर्निंग पर शेयर रिकॉर्ड की गई है। सेल्स डिक्लाइन हुई है, उसका इम्पैक्ट भी यहाँ पे नज़र आता है अर्निंग पर शेयर के ऊपर। और अब यहाँ पे हम आगे बढ़ते हुए बात करेंगे कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन यानी कि बैलेंस शीट के बारे में बात करेंगे। कंपनी की शेयर होल्डर इक्विटी है उसके अंदर तकरीबन बत्तीस फ़ीसद का इजाफा हुआ, जिसके अंदर हमने बात की थी कंपनी के जो रिसीवेबल्स थे वो कैश में कन्वर्ट नहीं हुए, बढ़ते हुए रिसीवेबल्स थे, उसकी वजह से एक अनअप्रोप्रिएटेड प्रॉफिट में इजाफा हुआ जो कि इम्पैक्ट करता है कंपनी की शेयर होल्डर इक्विटी को और तकरीबन बत्तीस फ़ीसद इसके अंदर इजाफा हुआ। नॉन करंट लाइबिलिटीज़ की बात करें तो उसमें तकरीबन दो फीसद इजाफा हुआ जो गवर्नमेंट की तरफ से जो ग्रांट्स दी गई थी कंपनी को। साथ ही साथ लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग कंपनी ने की थी जो कि कंपनी के लिक्विडिटी इश्यूज थे उनको कवर करने के लिए और जो कि शेयर्स प्लेज किए गए थे और साथ ही साथ इमूवेबल प्रॉपर्टी थी कंपनी की, वो मॉर्गेज की गई थी, उसके अगेंस्ट कंपनी ने लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग की है, जिसमें हमें दो फीसद इजाफा होते हुए नज़र आता है। कंपनी की करंट लाइबिलिटीज़ के अंदर तकरीबन बाईस फीसद की कमी आई है, जिसके अंदर ट्रेड पेबल्स हैं और जो लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ का जो करंट पोर्शन है वो इसके अंदर शामिल है। साथ ही साथ जो अनक्लेम्ड डिविडेंड्स हैं वो भी इसका हिस्सा है। तो ओवरऑल कंपनी की टोटल इक्विटी और लाइबिलिटीज़ के अंदर तकरीबन पाँच फ़ीसद का इजाफा हुआ, उनतीस अशारिया पाँच सात बिलियन से बढ़ के तकरीबन तीस तीस अशारिया नौ पाँच बिलियन कंपनी की टोटल इक्विटी और लाइबिलिटीज़ रिकॉर्ड की गई हैं। नॉन करंट एसेट्स की बात करेंगे हम तो यहाँ पे तकरीबन आठ फ़ीसद की कमी नज़र आई है, जिसके अंदर जो कंपनी के इंटेंजिबल एसेट्स थे, जो इंटेंजिबल एसेट्स के अंदर जो फिक्स्ड अमोर्टाइजेशन रेट जो था उसकी वजह से कंपनी के नॉन करंट एसेट्स के अंदर डिक्लाइन नज़र आया है। साथ ही साथ हम यहाँ पे देखते हैं लॉन्ग टर्म लोन जो इसका हिस्सा है नॉन करंट एसेट्स का, जो कंपनी ने अपने सीईओज़ और सीएफओज़ को दिए थे। करंट एसेट्स की बात करें उसमें ओवरऑल तकरीबन तेरह फ़ीसद इजाफा हुआ, जिसके अंदर इन्वेंट्रीज़ की बात करेंगे तो थोड़ी सी कमी आई है। ट्रेड पेबल्स में ट्रेड डेट्स जिसमें इजाफा हुआ, हमने पीछे भी बात की, और जो कंपनी के रिसीवेबल्स थे उसमें अच्छा खासा इजाफा हुआ और उनकी कन्वर्जन लिक्विडिटी इश्यूज क्रिएट कर रही है, तो ट्रेड डेट्स के अंदर इजाफा हुआ। साथ ही साथ कंपनी ने जो डिलेड पेमेंट्स थी, डेफर्ड पेमेंट्स थी, जो इनको रिसीव होनी थी, जो रिसीवेबल्स थे इनके बहुत सारे, उसके ऊपर कंपनी ने मार्कअप चार्ज किया है, उसकी वजह से भी करंट एसेट्स के अंदर इजाफा हुआ। कुछ रिसीवेबल्स ऐसे भी हैं जो कि बिल नहीं हुए, अनबिल्ड रह गए हैं, उनकी वजह से भी जो तकरीबन तेरह फीसद इजाफा हुआ। और साथ ही साथ अगर इसके अंदर हम देखें जो कंपनी के कैश बैलेंसेस और बैंक बैलेंसेस थे उसमें अच्छा खासा जो है डिक्लाइन नज़र आया, जो कि इम्पैक्ट रिसीवेबल्स का जो लिक्विडिटी इश्यूज क्रिएट करते हुए कंपनी के बैंक बैलेंसेस को कम करते हुए नज़र आते हैं। ओवरऑल कंपनी के टोटल एसेट्स में भी पाँच फ़ीसद इजाफा हुआ, तकरीबन 29.57 बिलियन से बढ़ के 30.95 बिलियन कंपनी के टोटल एसेट्स रिकॉर्ड किए गए हैं। आपके सामने टोटल एसेट्स और टोटल लाइबिलिटीज़ की एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। पिछले 10 सालों के अंदर इसमें काफ़ी ज़्यादा अप एंड डाउन नज़र आया। 2016 के बाद कंपनी की लाइबिलिटीज़ जो है डिक्लाइन होते हुए नज़र आई हैं। उससे पहले कंपनी की लाइबिलिटीज़ में अच्छा खासा इजाफा हुआ था और यहीं पे 2016 के अंदर ही कंपनी के टोटल एसेट्स में ओवरऑल इजाफा हमें मुस्तकिल देखने में नज़र आ रहा है। कंपनी के स्टॉक स्टैटिस्टिक्स की बात करेंगे, पी एस एक्स के अंदर, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के अंदर जो टिकर है इसका वो एन सी पी एल यानी कि Nishat Chunian Power Limited के नाम से है। और गुज़श्ता एक साल का यानी कि बावन हफ्तों का अगर हम हाई और लो देखें तो बारह रुपये इसकी मिनिमम प्राइस रिकॉर्ड की गई है स्टॉक मार्केट के अंदर और बीस रुपये पचानवे पैसे कंपनी की जो है मैक्सिमम प्राइस पिछले एक साल में रिकॉर्ड की गई है। ओवरऑल टोटल शेयर्स कंपनी के तकरीबन थ्री सिक्सटी सेवन मिलियन कंपनी के टोटल शेयर्स हैं। और मार्केट कैप की बात करें तो तकरीबन 4.5 बिलियन कंपनी का जो है टोटल मार्केट कैपिटल है, जिसके अंदर फ्री फ्लोट तकरीबन 48.8 परसेंट है, जो कि 179 मिलियन के करीब जो है तकरीबन बनता है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं एक चार्ट आपके सामने मौजूद है जो कि एक टेक्निकल एनालिसिस के बारे में बताता है, कंपनी के प्राइस मूवमेंट को बताता है, कैंडलस्टिक पैटर्न्स इसके अंदर मौजूद हैं, डिफरेंट इंडिकेटर्स इसके अंदर लगाए गए हैं, जिसके अंदर पैराबोलिक एस और साथ ही साथ आर एस आई जो कि रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स होता है, जो कंपनी की पोजीशन बताते हैं कि स्टॉक्स इस वक्त जो उनकी प्राइसेस हैं ओवरसोल्ड पोजीशन के अंदर है या फिर ओवरबॉट पोजीशन के अंदर है। साथ ही साथ मूविंग एवरेज है जो कि कंपनी का एक प्राइस के एक ट्रेंड बताती है। तो इस वक्त जैसे हमने पीछे बात की कि पिछले साल ओवरऑल पिछले एक साल के अंदर कंपनी की प्राइसेस जो मिनिमम रिकॉर्ड की गई हैं वो बारह रुपये के ऊपर रिकॉर्ड की गई हैं और इस वक्त तकरीबन साढ़े बारह के करीब कंपनी की जो प्राइसेस हैं वो मूव करती हुई नज़र आई हैं। और जो ट्रेंड बनता हुआ नज़र आ रहा है वो एक डाउनवर्ड ट्रेंड अभी भी मजीद बनता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन साथ ही साथ अगर हम आर एस आई को फॉलो करें तो उसमें हमें ये नज़र आता है कि कंपनी तकरीबन ओवरसोल्ड पोजीशन के अंदर आहिस्ता आहिस्ता जा रही है और यहीं पे कुछ अरसे के अंदर अगर ये बिलो जो है थर्टी मूव करती है तो यहाँ से कंपनी के एक रिवर्स का चांस यहाँ पे बनता हुआ नज़र आ रहा है और प्राइस फिर यहाँ से एक दोबारा ऊपर जाते हुए नज़र आती है। लेकिन साथ ही साथ अगर हम स्टॉकिस्टिक आरएसआई की बात करें तो वहाँ भी एक एक्सपेक्टेड है कि कुछ अरसे बाद एक डाउनवर्ड ट्रेंड बनता हुआ नज़र आ रहा है। यानी कि यहाँ पे दो मुख्तलिफ चीज़ें मौजूद हैं, टेक्निकल एनालिसिस के साथ साथ जो कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस हैं उनको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो मार्केट सेंटिमेंट्स हैं उनको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, स्टॉक मार्केट की सूरत हाल क्या है, ओवरऑल इंडेक्स की क्या पोजीशन है वो इम्पैक्ट करती है हर कंपनी के शेयर्स के ऊपर। पावर जनरेशन के बारे में बात करेंगे कि पावर सेक्टर किस तरह से परफॉर्मेंस कर रहा है, उसका इम्पैक्ट भी इसके ऊपर आता है। और यहाँ पे हमने आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में आगाह किया, कंपनी की प्राइसेस के बारे में, शेयर प्राइसेस के बारे में और फंडामेंटल्स के बारे में आगाह किया। यहाँ पर प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।